नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं HDFC Bank के Credit Card और फेस्टिवल ऑफर्स के बारे में। जी हाँ, HDFC ने भी काफ़ी फेस्टिवल्स ऑफर्स में, इस फेस्टिवल ऑफर्स में बहुत अच्छे अच्छे एक्साइटेड ऑफर्स दिए हैं अपने ग्राहकों को और उन लोगों के लिए भी जो इच्छुक हैं HDFC Bank से जुड़ना चाहते हैं। जैसे आपको पता ही है कि हमने पिछले कुछ वीडियोस में ICICI Bank के Credit Card और एक्सिस बैंक के Credit Card के बारे में चर्चा करा है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे HDFC Bank के Credit Card के बारे में। इस वीडियो बनाने का मेन मकसद ये था कि HDFC Bank अभी आपको, अगर आप अप्लाई कर रहे हैं इस फेस्टिवल ऑफर में कोई भी कार्ड, लोन या किसी भी तरह का लोन आप यूज़ करना चाहते हैं तो आपको बहुत ही अच्छे ऑफर्स मिल रहे हैं और एक्साइटेड ऑफर मिल रहा है और मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन होगा। जी हाँ, अगर मान के चलिए आप HDFC Bank का कार्ड अवेल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बहुत ही कम डॉक्यूमेंटेशन देना पड़ेगा और जो ये कार्ड्स होंगे ये लाइफ टाइम फ्री होंगे। आपको किसी तरह के कोई डॉक्यूमेंटेशन, किसी तरह की कोई फ़ी देने की ज़रूरत नहीं है। तो इस वीडियो में हम HDFC Bank के उन्हीं कार्डों के बारे में चर्चा करेंगे और अप्लाई करके देखेंगे मोबाइल एप्लीकेशन से HDFC Bank के। तो आप वीडियो में बने रहिए, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले जब आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे HDFC Bank के, आपको simply Google dot com Google खोल लेना है और वहाँ पे आपको, जैसे फॉर एग्जांपल आपने गूगल खोला, गूगल खोलते ही आपको यहाँ पे सिंपली लिखना है HDFC। HDFC लिखते ही आप जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे आप देखेंगे HDFC Bank का एक पहला पेज खुल जाएगा। जो फर्स्ट वन होगा H D F C dot H D F C bank लिखा होगा, ये इसकी ऑफिशियल साइट है। यहाँ पे आप जैसे एंटर करेंगे तो आपको HDFC को सारे डिटेल मिल जाएंगे, जो सेविंग अकाउंट है या Credit Card या लोन आप जो देखना चाहते हैं। देखिए, HDFC Bank इकलौता ऐसा बैंक है जो आपको बहुत ही कम, मतलब मिनिमम सैलरी पे भी आपको Credit Card दे देता है। बाकी बैंक भी देते हैं बट उनकी कुछ अलग तरह की पॉलिसीज़ होती हैं। तो अगर आपका HDFC Bank में किसी तरह का खाता है, चाहे सेविंग, करंट या सैलरी, तो आप इस बेनिफिट्स का लाभ उठा सकते हैं। होम लोन ले सकते हैं। अगर होम लोन की बात करूँ तो I think 6.9 के और 7 के बीच में अभी होम लोन मिल रहा है, जो कि एज कंपैरिजन पिछले सालों में बहुत कम है, 50% है। पिछले सालों में अगर आप बैंकों में लोन लेते होंगे, अगर आपको पता होगा, तो 15 से 14% की आपको इंटरेस्ट पे, एनुअल इंटरेस्ट पे लोन मिलता था, जो कि आपका बिल्कुल आधा हो चुका है। तो इस वीडियो में हम कवर करेंगे कैसे आप कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या प्रोसीजर रहेगा, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में देखेंगे। तो चलिए होम स्क्रीन पर आते हैं मोबाइल का, और यहाँ से हम सिंपली विजिट करेंगे अपने प्ले स्टोर पे। मैं सीधा प्ले स्टोर पे आ जाता हूँ और प्ले स्टोर ओपन होने के बाद आपको भी यही प्रोसीजर फॉलो करना है। आपको सिंपली प्ले स्टोर पे वहाँ पे लिखना है HDFC Bank, HDFC app लिखना है। जब आप HDFC app लिखेंगे, यहाँ पे फर्स्ट वन जो ऑप्शन खुलेगा उसी पे आपको डाउनलोड कर लेना है। मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ, तो आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा आपके डाउनलोड होने के बाद। आप बिल्कुल यहाँ नीचे देखिए एक मोर ऑप्शन आ रहा है, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है।
जब आप मोर ऑप्शन पे आएँगे तो यहीं पे एक आपके इस तरफ़ में देखिए अप्लाई नाउ का एक ऑप्शन आ रहा है। इसके अलावा आपको M passbook, UPI payment, salary account service इस तरीके से डिटेल आएगा। अगर आपकी कंपनी लिस्टेड है और तो डेफिनेटली यहाँ पे उनके पास कुछ डिटेल्स होते बैंक की लिस्टेड कंपनीज़ के, तो वो सैलरी अकाउंट भी खुल जाता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद जैसे ही आप सेक्शन में आएँगे, यहाँ पे आपको personal loan, two wheeler loan, gold loan, home loan, लेकिन हमें जाना है कार्ड सेक्शन में। अगर आप लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोन यहाँ यहाँ पे कोई भी जो आपको चाहिए आप यहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। हम आएँगे कार्ड सेक्शन के अंदर, Credit Card पे क्लिक करेंगे और जैसे ही हम Credit Card पे क्लिक करेंगे एक मैसेज आ जाएगा प्यारा सा, वही बोला जाएगा कि भाई आप इस लिंक पे क्लिक करिए और आपकी जर्नी स्टार्ट हो जाएगी। चलिए हम अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं। मैंने सिंपली यहाँ पे क्लिक करा और हमारी जर्नी स्टार्ट हो चुकी है Credit Card के एप्लीकेशन वाले पेज पे। ये जैसे ही खुलेगा तो आप देख पाएंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। Simply quick simple credit card application. अभी बहुत अच्छा बेनिफिट है उनके पास, जिन्होंने मेरे साथ, यानी कि हमारे जो व्यूअर हैं, जिन्होंने मेरे साथ Credit Card एक्सिस बैंक का Credit Card Apply किया था और उनका अप्रूव हो चुका है। अगर वो यूज़ कर चुके हैं और बिल पे करना चाह कर दिया है उन्होंने, अगर स्टेटमेंट जनरेट हो चुकी है तो आप कार्ड टू कार्ड के बेस पे भी इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं, जो कि लाइफ टाइम फ्री रहेगा। और HDFC Bank का जो मोस्टली क्या होता है, ऑफर हमेशा ही रहता है, चाहे आप आईफोन परचेज करिए, आईफोन से रिलेटेड जो भी चीज़ प्रोडक्ट खरीदते हैं ना, उसमें आपको इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। चाहे आईपॉड ले लीजिए आप, कोई भी मतलब चार्जर वगैरह वगैरह, अगर आप इच्छुक हैं HDFC Bank के अंदर हमेशा लाइफ टाइम, मतलब मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी जिसमें आपको ऑफर मिलते हैं। चाहे आप कोई भी शॉपिंग करिए किसी भी प्लेटफॉर्म पे, चाहे कॉम ई फ्लिपकार्ट ले लीजिए या आप अमेज़ोन ले लीजिए, मिंत्रा ले लीजिए, इस पर सब पे आपको आ, मतलब ऑफर देखने को देखने को मिलता है एज कंपैरिजन अदर बैंक। ठीक है, तो आप क्या करिए, सिंपली यहाँ पे एक ऑफ सेक्शन देखेंगे, ऊपर लिखा हुआ मोबाइल नंबर, नीचे आपको कैप्चर कोड करना है और यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करना है। इसमें सिंपली ये लिखा गया है टर्म एंड कंडीशन में, अगर आप पढ़ना चाहते हो तो ये पढ़ सकते हो। इसमें सिंपली लिखा है कि जो हम आपकी क्रेडिट जब आप अप्लाई करेंगे तो हम आपकी कुछ डिटेलों को वेरीफाई करेंगे। मे भी हो सकता है कि हम आपकी कंपनी में विजिट करें, मे भी हो सकता है कि हम आपके एम्प्लॉयर से बात करें, मे भी हो सकता है कि ये हो सकता है। तो देखिए ये सारी चीज़ें तो प्रोसेस होती हैं, तो ये डिपेंड करता है बैंक कितनी डीपली इन चीज़ों को वेरीफाई करता है। तो मोस्ट प्रोबेबली इतना डीपली नहीं करते हैं, केवल आपके अगर आपके पास कार्ड टू कार्ड है, आपके पास ऑलरेडी किसी बैंक का Credit Card है, तो आप सीधा कार्ड टू कार्ड के बेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आपको मतलब करंट मंथ का आपको एक स्टेटमेंट देना पड़ेगा, Credit Card का स्टेटमेंट। अदरवाइज आपको आपको सैलरी स्लिप देनी पड़ेगी थ्री मंथ की, बैंक स्टेटमेंट देना पड़ सकता है सिक्स मंथ का। अगर आपके बैंक में आ, मतलब अकाउंट में पैसा नहीं आता, आप कैश या चेक के चेक के थ्रू आपके अकाउंट में आता है, तो आपको सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट देना पड़ेगा। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आप आईटीआर वगैरह या आईटीआर विद बैलेंस शीट या कंपटीशन शीट दे सकते हैं। तो हम फटाफट इसको फिलअप करते हैं।
यहाँ पे मैं फटाफट अपना मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ। इस पर वही मोबाइल नंबर लिखेगा जो आप मतलब इसको ट्रैक कर पाए। ऐसा ना हो कि आपने किसी भाई भाई, भाई मम्मी पापा किसी का आपने डाल दिया और आप उसको ट्रैक नहीं कर पाए, क्योंकि जो सारा प्रोसीजर रहेगा इस पर उसी मोबाइल नंबर पे आता रहेगा। चाहे वेरिफिकेशन प्रोसेस हो या एग्जीक्यूटिव आपको कॉल करेंगे, कार्ड डिलीवर्ड होगा तो इसी पर रहेगा। तो इन चीज़ों का आपको विशेष ध्यान देना है। तो मैं फटाफट मोबाइल नंबर डाल के आगे के लिए प्रोसेस पे आता हूँ। आप देखिए, जब सारा फ्लिप कर लेंगे और यहाँ पे आपको टिक कर देना है कंटिन्यू के लिए। जब आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपका ये प्रोसेस लेगा और आपका जो मोबाइल नंबर आपने डाला है उस पर एक ओटीपी सेंड हो जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे या एप्लीकेशन में जो आपने फॉर्म भरा है उस नंबर पे। अब मैं फटाफट ओटीपी फिल कर लेता हूँ जो मेरे पास ओटीपी आया हुआ है। एक मिनट। और ओटीपी डालने के बाद आप सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करिए। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आप सेकंड सेक्शन पे पहुंच जाएंगे जहां पे आपको अपना बेसिक डिटेल फिल करना है। ठीक है, ये फैच होगा आपका। अगर ओटीपी वैलिड है तो डेफिनेटली आके जाएगा, अगर कुछ आपने गलती कर दी तो आप देख के एक बार फिल कर सकते हैं। ये आपका पर्सनल प्रोसेस वो फाइल आ जाएगा जहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल फिल करना है, आपका आपका नाम, last name, first name, date of birth, mobile number already आ जाता है, पैन नंबर, इस तरह से आप एड्रेस भरेंगे। तो मैं फटाफट इसमें वो चीज़ें भर लेता हूँ। जब आगे आप भर के कंटिन्यू कर देंगे तो आपके सामने आएगा चेक Credit Card एलिजिबिलिटी। तो यहाँ पे आपसे एम्प्लॉयमेंट टाइप पूछेंगे, आप सैलरीड हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड है। मैं सैलरीड भर लेता हूँ। और यहाँ पे आपको आ, ये पूछना पड़ेगा मिनिमम यानी कंपनी का नाम आप सर्च करके भर सकते हैं। प्लस इसके नीचे आपको देखने को पड़ेगा नेट मंथली इनकम और कैप्चर। तो मैं फटाफट ये फिलअप कर लेता हूँ और फिर मैं आपके सामने आगे बढ़ूँगा। ठीक है, मैं फटाफट इसको इसको भर लेता हूँ। तो इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। आप एलिजिबल हैं तो आप यहाँ पे आप कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी कार्ड अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। कुछ इनके कार्ड के ऑप्शंस हैं, जैसे आप देख सकते हैं ये कार्ड है, आपको सिंपली टैप करना है। अगर आपको कोई और दूसरे कार्ड्स देखने हैं, इसके बारे में फीचर्स देखने हैं, तो यहाँ पे कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा। और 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 भी आप आगे देख सकेंगे। तो मैं जनरली मोर पे क्लिक करेंगे, जैसे ये वाले कार्ड्स हैं इसके एच डी एफ सी के, काफ़ी अच्छी हैं। तो मैं सिंपली इसी को अप्लाई कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद अप्लाई, और जब सेलेक्ट करने के बाद अप्लाई करेंगे तो ये कुछ प्रोसेस लेगा। इसमें आपको अपनी बेसिक डिटेल भरनी पड़ेगी, जैसे एम्प्लॉयमेंट टाइप, क्योंकि मैंने सैलरीड करा था तो वहाँ पे आपको मतलब आपका लैंडमार्क, एड्रेस, कंपनी का नाम, ईमेल एड्रेस, ये सारी चीज़ें आपको भरनी पड़ेगी। तो मैं फटाफट इसको भर लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे वीडियो में मिलता हूँ।
और जैसे ही आप एम्प्लॉयमेंट डिटेल फिल कर देंगे, नेक्स्ट सेक्शन आपका इस तरह से खुलेगा। You are almost done, please set your credit card, make your credit card lifetime free. तो इसमें से कुछ ऑप्शंस करने पड़ेंगे अगर आपको life time credit card free करना चाहते हैं। तो इसका मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, लेकिन ओवरऑल मैं आपको बता दूं, HDFC Bank ये कहता है कि भाई आप महीने का कम से कम सिक्स मंथ तक या तीन महीने तक आप एक स्मार्ट पे ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए, जिससे क्या होगा, चाहे वो अमाउंट आपका पाँच सौ से मिनिमम पाँच सौ होना चाहिए और महीने में कम से कम दो हज़ार तक की आप इसको मतलब दो हज़ार तक का लिमिट हो जाना चाहिए सिक्स मंथ के बीच में। अगर आप मतलब स्मार्ट पे यूज़ करते हैं, स्मार्ट पे का मतलब यही है कि ऑटोमेटिकली आपके Credit Card से पाँच सौ रुपये हर महीने डिटेक्ट हो जाएगा, पे हो जाएगा और वो आपको पे करना पड़ेगा एटलीस्ट तीन से चार महीने तक, पाँच महीने तक या छः महीने के बीच की इनका ड्यूरेशन है। ये सारी डिटेल वीडियो मैं आपको बता दूंगा, एक सेपरेट बना दूंगा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो वहाँ पे आपको जैसे ऑटो पे पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, आपके कार्ड से पे हो जाएगा, ठीक है। तो ये स्मार्ट पे है, अगर आप लेना चाहें तभी लाइफ टाइम फ्री होगा, वैसे लाइफ टाइम नहीं है बट ये इसके टर्म एंड कंडीशंस हैं, ठीक है। अब आगे और बात करते हैं, दूसरा प्रोसेस है वो है कार्ड सिक्योर। अब कार्ड सिक्योर में ये है कि अगर आपको कोई कार्ड सिक्योर का प्लान लेना है, जैसे आपने देखा होगा पेटीएम के अंदर क्या था, आपको लाइफ टाइम फ्री एक कार्ड इंश्योरेंस मिल रहा था, जिससे आपका कार्ड जो होता है अगर साइबर अटैक होता है, साइबर साइबर स्कैम होता है, तो आपका कार्ड जो है उस पर बच जाता है, आपको फाइनेंशियली मतलब लॉसेस नहीं होते। तो अगर आप कार्ड प्रोटेक्शन लेना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से कोई बेनिफिट नहीं है। कोई भी prepaid card earn up to five thousand cashback annually through the, जिस कार्ड से ये है रॉकवेल देखिए। और फास्टैग है, अगर आप खास अगर आपके फास्टैग है आपकी कार, अगर आप कार ड्राइव के व्हीकल है, आपके पर्सनल व्हीकल है और आप दिल्ली से या बॉर्डर पे आना जाना, देखो फास्टैग का यूज़ तभी पड़ता है जब आप बॉर्डर वगैरह या टोल एरिया में जाते हैं, तभी आप फास्टैग पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा यहाँ पे स्मार्ट पे की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे पूरे डिटेल दे रखी है। Avail the benefit for life time first year free card depending upon the card variant by the choosing on the below options. ये सारी चीज़ें हैं, अगर आपको ये सारी चीज़ें किसी एक को क्लिक कर लीजिए। मैं यहाँ पे स्मार्ट पे पे जाऊँगा और definitely do you have a relation with, नहीं मेरे कोई अकाउंट नहीं है तो मैं इसको छोड़ दूंगा। अगर किसी का अकाउंट है तो सिंपली यहाँ क्लिक करके कंटिन्यू पे क्लिक कर लेंगे। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक अलग से finally lastly lastly help to representative to on point, कुछ खास नहीं है, इसको आप छोड़ दीजिए, मत करिए। Where is assist by branch and representative अगर आप करना चाहते हैं ठीक है, अदरवाइज सिंपली यही रख के आप आगे कंटिन्यू कर दीजिए। तो इस तरीके से होगा, एक एसएमएस आ जाएगा, HDFC Bank का एसएमएस भी आपके पास आ जाएगा। प्रोसेस होने के बाद ये कुछ डिटेल है आपकी प्रोसेस, और इस तरह से डिटेल मिल जाएंगी।
Okay, once final you step you can start the processing your application. आपको आइडेंटिटी प्रूफ फिल करना पड़ेगा, मतलब जीपीएच या पीडीएफ फॉर्म में आप इसमें डाल सकते हो। इसमें इन्होंने जो रिक्वायरमेंट है ये है डॉक्यूमेंट टाइप्स, मतलब आपको आईडी प्रूफ में आईडी प्रूफ में आप दे सकते हैं PAN card, voter ID card, Aadhaar card, passport, PAN वगैरह। तो आप पैन प्रेफर करिए। दूसरे रेजिडेंट प्रूफ के अंदर आप क्या देना चाहेंगे, voter ID card, Aadhaar card prefer करिए। और इसमें कुछ और डिटेल दे रखी है, जैसे आप डीपली देखेंगे तो वी हैव मतलब आधार कार्ड के बारे में कुछ डिटेल्स हैं, आपको टर्म कंडीशंस फॉलो करनी पड़ेंगी। मैं इसके बारे में एक डिटेल वीडियो बना दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। अप्लाई करने से पहले आप वो वीडियो भी देख लीजिएगा। आपको एक इस वीडियो के कुछ मतलब एक या कुछ आवर्स के बाद आपको मिल जाएगा, मे बी नेक्स्ट डे भी मिल जाए तो आपको वीडियो मिल जाएगा। तो ऊपर ऊपर देखे तो उन्होंने लिखा भी here be submit the voluntary and maybe on on the description of the physical copy of Aadhaar card is this. Okay, वो सिंपली जो होता है, आप आधार कार्ड के लिए जब बायोमेट्रिक करते हैं ना, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। इनकम प्रूफ के सेक्शन में आते देखिए लिखा है फॉर्म सिक्सटीन है, pay slip, I T R with computation, income sheet. तो मेरे पास ऑलरेडी पड़ा था तो मैं यहाँ पे इसको क्लिक कर दूंगा, या आप चाहे तो यहाँ पे फ़ोटो सिलेक्शन, यहाँ पे आपको अपनी एक कलर फ़ोटो चीज़ें देनी पड़ेगी। जब आप ये सारी चीज़ें भर लोगे तो फाइनली फिर आप यहाँ पे कंटिन्यू पे जब क्लिक करोगे तो ये कार्ड आपका टर्म एंड कंडीशन में क्लिक करके सबमिट कर दीजिए, आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा और ये आपका फाइनल प्रोसेस रहेगा। इसके बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। तो फिर उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वैलिड होंगे, सॉरी वैलिडेशन होंगे, उनकी चेकिंग होगी, स्क्रूटनी होगी। अगर वो करेक्ट रहा तो आप डायरेक्ट आपको मिल जाएगा। या तो आप ये कर सकते हैं कि जब आपके पास एग्जीक्यूटिव का कॉल आएगा, ये सारे डॉक्यूमेंट देने के बाद आपसे पूछेंगे कि सर आप, आप वहाँ पे सिंपली क्वेश्चन कर सकते हैं, सर मुझे कार्ड टू कार्ड पे अप्लाई करना है, तो वहाँ पे हो सकता है आपके बेस पे वो सिंपली मांगें कि आप करंट मंथ का बिल का स्टेटमेंट दे दीजिए, तो वहाँ पे भी आप ये कर सकते हैं सेक्शन पे, ठीक है। आप सबमिट करेंगे तो आपका प्रोसेस हो जाएगा। प्रोसेस होने के बाद आपको अकाउंट नंबर डिटेल में इस तरीके से डिटेल आ जाएगा। उम्मीद है आपको वीडियो अगर पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू सो मच यहाँ तक बने रहने के लिए।